Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का मेरे चैनल में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सो, आज हम बनाएंगे कुछ क्रिस्पी सा स्नैक्स जो बहुत ही फटाफट और जल्दी से बनके तैयार हो जाता है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करना और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much.
Friends, आज हम बनाएंगे केले का चिप्स। ये चिप्स साउथ इंडिया में बहुत फेमस है और खाने में ये लाजवाब होता है। अगर आप थोड़ी चिप्स खाएंगे तो आपका मन होगा बार-बार खाने का। तो चलिए आज हम ट्राई करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले आपको कच्चा केला लेना है और बीच में से कट लगाते हुए इसके छिलके डंठल हटा के उतार लेने हैं और अच्छे से धो लेना है, बढ़िया से पोंछ लेना है, आपको सूखा कर लेना है इसको। हो सके तो छीलते समय जो ये ब्राउन पार्ट है उसको आप रहने ही दीजिए, जिससे आप जब चिप्स बनाएंगे तो आपके चिप्स बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको चिप्स में थोड़ा कलर चाहिए तो धोते टाइम पे आपको थोड़ी सी हल्दी और नमक में इसको भिगो देना है, तो ये थोड़ा पीला हो जाएगा और थोड़ा सा नमकीन हो जाएगा। बट मैं इंस्टेंटली इसको सिंपली सिंपल तरीके से बना रही हूँ। अब आप जैसे आलू के चिप्स को खींचते हैं बिल्कुल उस तरह से आपको इसको कर लेना है। तो एक बैच में एक केले आपको खींच लेने हैं। उसके बाद जब आपको तेल गरम हो जाए आपको तेल में डाल देना है और धीमी आंच पे इसको आपको तलते रहना है। उसके साथ ही आप दूसरा बैच तैयार करें। अगर आप एक बार में ही सारे केले डाल देते हैं खींच करके तो ये चिपक जाएंगे और ये फिर एक बार होने के बाद वो अलग भी होंगे तो टूट टूट जाएंगे आपके चिप्स। तो आप देख सकते हैं कि इधर मैं कढ़ाई में इसको स्लो आंच पे अच्छे से तल लूँगी, उसके बाद ही मैं दूसरा बैच इसमें डालूँगी। तो जितना धीमी आंच पे थोड़ी देर तक आप इसको तलेंगे उतना ही ये क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो यहाँ मैं सेकेंड बैच को भी इसी तरीके से कर लूँगी। तो ये फटाफट बन जाने वाला चिप्स है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ इतने सारे चिप्स बना करके रेडी कर लिए हैं और क्रिस्पीनेस आप खुद से देख सकते हैं कि ये फटाफट कैसे देखिए टूट रहा है अच्छी तरीके से। और थोड़ा सा इसमें मसाला कोटिंग और नमकीन बनाने के लिए मैंने यहाँ नमक ले लिया है और चाट मसाला पाउडर ले लिया है। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अच्छी तरीके से आपको इस तरह से उछालते हुए इसको मिक्स कर लेना है। तो आपकी जो चिप्स है झटपट चिप्स ये रेडी हो गई है। आप इसको महीनों तक अच्छी तरीके से स्टोर करके खा सकते हैं। अब मैं इसको एक टिफ़िन में ऐसे पैक कर लूँगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so.